जय हिंद। vedant faishon का ipo 4 फरवरी से ओपन होने जा रहा है और ये ipo total offer for sale है। ऑफर फॉर सेल क्या होता है इस वीडियो में हम लोग विस्तार से जानेंगे, लेकिन फिलहाल आप इतना जान लीजिए कि ऑफर फॉर सेल का मतलब यह हुआ कि इस ipo के जरिए कंपनी जितना भी रुपया जुटाएगी उसमें से एक भी रुपया कंपनी के विकास कार्यों में खर्च नहीं किया जाएगा, अर्थात एक भी रुपया कंपनी को मिलने नहीं जा रहा है। टोटल रुपया इसके जो एग्जिस्टिंग प्रमोटर्स हैं लेकर निकल जाएंगे। तो इस वीडियो में हम लोग इस ipo का रिव्यू करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि हमें इस ipo में रुपये लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, क्या इसको अच्छी लिस्टिंग मिल सकती है या नहीं मिल सकती है। हर एक चीज़ पर विस्तार से बात होगी, बहुत कुछ सीखने और जानने को मिलेगा आपको आज की इस वीडियो में। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, vedant faishon जो कंपनी है भारत में शादियों और अन्य फेस्टिवल सेलिब्रेशन में कपड़े बेचने वाली सबसे बड़ी कंपनी है। आपने मोहे और मान्यवर ब्रांड का नाम सुना होगा, इसी कंपनी का वो ब्रांड है। कंपनी ऑलवेज प्रॉफिट मेकिंग रही है और लगभग डेब्ट फ्री भी है। मोहे और मान्यवर ब्रांड का नाम आपने जरूर कहीं ना कहीं देखा और सुना होगा। ipo ओपन होने जा रहा है 4 फरवरी से और ipo क्लोज हो जाएगा 8 फरवरी को। आपके पास सिर्फ 3 दिन का टाइम रहेगा। अलॉटमेंट हो जाएगा 11 फरवरी को, अर्थात जिसको इसमें अलॉटमेंट मिलेगा उनको लिस्टिंग इनका रुपये 11 फरवरी को मिल जाएगा। रिफंड हो जाएगा 14 फरवरी को, अर्थात जिस व्यक्ति को इस ipo में अलॉटमेंट नहीं मिलेगा उनका पैसा 14 फरवरी को उनके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा। Credit of shares to demat account 15 फरवरी को, अर्थात जिस व्यक्ति को इस कंपनी में अलॉटमेंट मिल जाएगा इस ipo में, उनको 15 फरवरी को उनका जो शेयर्स है उनके डीमेट अकाउंट में शो करने लगेगा। लिस्टिंग डेट है 16 फरवरी को। यह जो ipo लेकर कंपनी आ रही है इस कंपनी का लिस्टिंग एनएसई और बीएसई पर 16 फरवरी को हो जाएगा। कंपनी एनएसई और बीएसई दोनों पर लिस्टेड होने जा रही है, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि अगर आपको इसके ipo में अलॉटमेंट नहीं मिलता और बाद में आप इस कंपनी के शेयर बाई करते हैं तो हमेशा एनएसई पर बाई कीजिएगा, एनएसई वाला ठीक होता है। इशू टाइप है बुक बिल्डिंग ipo. आजकल जितनी भी कंपनियां ipo लेकर आती हैं उनका इशू टाइप बुक बिल्डिंग होता है। बुक बिल्डिंग का मतलब है कि कंपनी का जो ipo का प्राइस होता है, दो प्राइस होता है बुक बिल्डिंग में, उसमें से किसी आपको एक प्राइस को चुनना होता है। और एक होता है fixed price issue. Fixed price issue में एक ही प्राइस होता है, उसी को आपको चुनना होता है। लेकिन यहाँ इशू प्राइस दो ठो है, बुक बिल्डिंग ipo है तो, और आपको रिकमेंडेशन रहेगा कि हमेशा मैक्सिमम प्राइस पर आप इसको अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि जो कट ऑफ प्राइस होता है हमेशा मैक्सिमम के ऊपर होता है। लॉट है 17 शेयर्स का। आपको पता है कि ipo में आप अपने मन से 2 4 5 10 शेयर नहीं खरीद सकते, आपको एक लॉट में शेयर खरीदना होता है। और इस ipo का लॉट है 17 शेयर्स का, अर्थात एक लॉट में 17 शेयर्स रहेंगे और आपको 17 शेयर्स को बाई करने होंगे। तो जब आप 17 शेयर्स को इस मैक्सिमम प्राइस के ऊपर बाई कीजिएगा तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा चौदह हज़ार सात सौ बहत्तर रुपया, अर्थात आपको इस ipo में एक लॉट को बाई करने के लिए चौदह हज़ार सात सौ बहत्तर रुपये देने होंगे। इशू साइज है इकतीस सौ उनचास करोड़ रुपया, अर्थात कंपनी इस ipo के जरिए तीन हज़ार एक सौ उनचास करोड़ रुपया बाजार से उठाना चाहती है। और यह total issue size offer for sale है। अब ऑफर फॉर सेल क्या होता है यहाँ समझिए। देखिए, कोई भी ipo होता है उसमें दो चीज़ होता है, एक होता है फ्रेश इशू, एक होता है ऑफर फॉर सेल। ज़्यादातर ipo में जो कंपनी बाजार से रुपये उठाना चाहती है उसमें कुछ हिस्सा फ्रेश इशू को मिलता है और कुछ हिस्सा ऑफर फॉर सेल को मिलता है।
ऑफर फॉर सेल यानी कि जिन लोगों ने इस कंपनी को मिलकर शुरू में बनाया उन लोगों ने ipo लेकर आया और बाजार से पैसा उठाया और लेकर चलते बने। लेकिन ज़्यादातर क्या होता है कि कोई भी ipo आता है तो उसमें से कुछ हिस्सा फ्रेश इशू को दिया जाता है और कुछ हिस्सा ऑफर फॉर सेल के लिए होता है। फ्रेश इशू को जितना ज़्यादा रुपया मिलता है कंपनी के लिए बेहतर होता है, क्योंकि फ्रेश इशू के को जो रुपया मिलता है उसका उपयोग कंपनी के एक्सपेंडेशन, कंपनी के विकास कार्यों में खर्च किया जाता है। यह फ्रेश इशू कंपनी के लिए होता है और ऑफर फॉर सेल जो होता है उसके एग्जिस्टिंग प्रमोटर्स के लिए होता है जो पैसा लेकर निकल जाना चाहते हैं। तो इसका पूरा रुपया जो कंपनी बाजार से उठाने जा रही है ऑफर फॉर सेल है, अर्थात फ्रेश इशू को, अर्थात कंपनी को या कंपनी के लिए इसमें एक भी रुपया नहीं खर्च होने जा रहा है, कंपनी को कुछ नहीं मिलेगा। टोटल रुपया इसके एग्जिस्टिंग प्रमोटर्स के लिए है, वो लेकर निकल जाएंगे। आ, मैं उम्मीद करता हूँ और दुआ भी करता हूँ जो निवेशक इसमें पैसा लगाएंगे उनको बेशक अच्छा लिस्टिंग गेन मिले। मैं इसमें पैसा लगाने नहीं जा रहा हूँ और मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप पैसा लगाएं नहीं लगाएं, जो चीज़ें थी मैंने आपको बता दिया, आप खुद समझदार हैं, अपनी एनालिसिस करें। अगर आपको लगता है कि अच्छी अच्छी लिस्टिंग गेन मिल जाएगी तो बेशक पैसा लगाइए। भारत में तो ipo के लिए इतना मारामारी है कि ओवर सब्सक्राइब हो ही जाता है कोई भी ipo, और ओवर सब्सक्राइब होगा तो बेशक लिस्टिंग गेन मिलेगा। जहाँ तक लिस्टिंग गेन की बात है, अगर इस कंपनी को एक अच्छी लिस्टिंग गेन मिल भी जाती है फिर भी लॉन्ग टर्म में ये सस्टेनेबल रहेगा, इसकी बहुत कम उम्मीद है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।